जम्मो कश्मीर जियोग्राफिकली एक ऐसा सेंटर है जहां दुनिया की तीन नीकुलर पॉवर्स मिलती है और तीनों का अड्मिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल भी है कुछ रीजन्स पे तो 1846 में जम्मो इन कश्मीर ब्रिटिश राज के अंडर एक प्रिंसली स्टेट थी और उस समय का मैप आप देख रहे होंगे फिर 1947 में इंडिया और पाकिस्तान की पार्टिशन होने के बाद प्रिंसली स्टेट के पास ऑप्शन था अपनी साइट चूस करने का पर उस ताइम जम्मो इन कश्मीर के रूलर महराजा हरी सिंग ने न्यूट्रल रहने का फैसला किया पर उनकी ये न्यूट्रैलिटी जादा समय तक काम नहीं आई वेस्टन साइट पे विद्रोह और पाकिस्तान की सपोर्ट के बाद जम्मो कश्मीर ने देखा अपना फर्स्ट वार और जब प्रिंसली स्टेट की खुद की आर्मे इन क्यूडर्स को जादा रेजिस्टन्स नहीं दे पाई तो महराजा हरी सिंग ने इंडिया से हेल्प मांगी पर उसके लिए विले पत्र इंस्ट्रूमेंट ओफ एक्सेशन को साइन करना था जिसके बाद 26 ओक्टूबर 1947 में जम्मो कश्मीर भारत का खंड पार्ट बनता है